चेतावनी, कुआँ ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएँ में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआँ बनाने वाले का क्या दोष? हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी जानकार।
ॐ नमः शिवाय। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे, किस प्रकार से आप कर सकते हैं धूप बत्ती, जो कि भगवान जी को प्रसन्न करने के लिए, देवी देवताओं को प्रसन्न पूजा पाठ के लिए यूज़ करते हैं। तो आप धूप बत्ती का कैसे प्रयोग करके एक अचूक vashikaran प्रयोग बना सकते हैं या कर सकते हैं। देखिए, जो धूप या फिर जो अगरबत्ती होती है, इसको सदियों से लोग यूज़ करते आ रहे हैं, जब से ये बनी है या जब से आई है। इससे पहले फूलों के द्वारा जो पूजा पाठ है वो की जाती थी, लेकिन अब धूप बत्ती, अगरबत्ती और अब तो न जाने किस प्रकार की बहुत सारी ऐसी चीज़ें उपलब्ध हैं जिससे कि मूर्तियों के आगे या तस्वीरों के आगे लोग लगाते हैं और अपनी पूजा को पूरा करते हैं। लेकिन आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ ये है कि धूप बत्ती को किस प्रकार से आप इतना शक्तिशाली बना दीजिए कि जो भी आपके सखा हैं या फिर जिसको भी आप प्यार करते हैं उससे मतलब वो आपसे दूर ना रह पाएँ। और ये काम हंड्रेड परसेंट होता है, सौ प्रतिशत होता है, लेकिन ये धीरे धीरे काम करता है। और इसमें कुछ भी नहीं करना आपको। आपको सबसे पहले एक धूप बत्ती लेनी है, मतलब पूरा पैकेट ही लेना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता किस कौन सी कंपनी का है या कैसा है, बस आपको एक नया पैकेट लेना है। और अगर गुलाब का हो तो बहुत ही अच्छी बात है, आप गुलाब का ले लीजिए। और फिर उस पैकेट को उसमें से सारी आपको धूप बत्ती निकाल देनी है और उसके अंदर आपका जो भी, जिसको भी आप प्रेम करते हैं या जिसको भी आप पाना चाहते हैं, लड़का लड़की कोई भी हो, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। पूर्णिमा के दिन जब चांद की रोशनी सीधा आपके घर पे आती हो, उस दिन आपको वो पूरी धूप की जो धूप है उसको निकालना है, मतलब धूप बत्ती को पूरे सभी को निकाल देना है, पैकेट्स में से पूरा निकाल के उसको आपने थाली में या फिर किसी भी चीज़ में आप रख सकते हैं, बस वो ज़मीन पर स्पर्श ना हो पाए और उसके ऊपर चांद की रोशनी पड़ने दें। करीब करीब आधा घंटा कम से कम चांद की रोशनी, सीधा चांद की रोशनी उसके ऊपर पड़े।
और वो तस्वीर जिसको भी आप वशीभूत करना चाहते हैं उसकी तस्वीर अपने पास रख लीजिए। और जो तस्वीर आपने रखी हुई थी उस तस्वीर को आपको पूरी तरह से जला देना है। जब वो जला दी जाएगी पूरी तरह से तो उसकी राख बनेगी और उस राख को आपको उसी धूप बत्ती में मिला देना है। ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। और उस धूप बत्ती में मिलाने के बाद आपको धूप बत्ती जलानी है। और हमेशा याद रखिएगा कि दो धूप बत्ती एक साथ जलानी है आपने। कहीं पर भी जला सकते हैं, किसी भी वक्त जला सकते हैं। वैसे अगर देखा जाए दिनचर्या के हिसाब से सुबह अगर आप करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा है और इसके काम करने की या रिज़ल्ट आने की जो संख्या है वो ज़्यादा हो सकती है, ज़्यादा प्रतिशत ये काम करेगा क्योंकि सभी के जो वाइब्रेशन होते हैं दिन में शांत होते हैं। तो इसलिए अगर आप इसको मेरी माने तो सुबह प्रयोग करें। दो अगरबत्ती जलानी और कुछ नहीं करना, बस आपको दो अगरबत्ती जला देनी है। जैसे जैसे अगरबत्तियाँ जलती जाएंगी वो इंसान, आप यकीन नहीं मानेंगे, इस तरह से आपके पास आने की कोशिश करेगा कि आप खुद बोलेंगे ये तो कमाल हो गया। लेकिन हमेशा की तरह इसके ऊपर भी आपको विश्वास रखना होगा। और ये बहुत ही अचूक उपाय है जो कि अगर इसमें अगरबत्ती नहीं चलेगी, इसमें धूप बत्ती ही चलेगी और किसी भी कंपनी की कोई भी धूप बत्ती हो सकती है वो चलेगी। आप उसको जला दीजिए, बस उसमें आपको राख मिलानी है। लेकिन राख मिलाने से पहले आधा घंटा आपको चांद की रोशनी में रखना है, जो पूर्णिमा का चांद होता है, उसमें धूप बत्ती को रखना है। बाहर निकाल के सारा बाहर धूप बत्ती जितनी भी होंगी वो सारी बाहर निकाल दीजिए। उसके बाद फिर आपने वो जो फ़ोटो है उसको जला देना है और उसकी राख उसमें मिलानी है। और उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना, निश्चिंत होकर अपने दिनचर्या के कार्य में लग जाइए। आपका काम हो चुका है, वातावरण में वो चीज़ मिल चुकी है जो आपने बनाई है। इसमें अगर आप सात्विक हैं तो बहुत अच्छी बात है। मीट मांस खाते हैं तो कुछ दिनों के लिए आप उससे परहेज करें, क्योंकि ये सकारात्मक ऊर्जा में बाधा लाती हैं, किसी प्रकार से रोकती हैं, तो आपको अपनी ऊर्जा को बढ़ाना है और आप ऐसा करिए और उसके बाद आप मेरे को बताइए क्या रिजल्ट्स आते हैं। बहुत सारे मुझे लोग कमेंट करते हैं कि आपके वीडियोस काम नहीं करते, कुछ लोग करते हैं कि काम हो गया है। देखिए, हर किसी के भाग्य में हर सुख नहीं होता है और मैं यही कहूँगा कि आपको जो भी वीडियो मिले उसे करते जाइए। वीडियो में जो भी बताया गया उसके करने के कोई पैसे नहीं हैं, ये सब कुछ फ्री में है, तो इसलिए आप प्रयोग करते रहिए। बहुत ही छोटे और सरल प्रयोग हैं और अगर आप ऐसे ही करते रहेंगे तो क्या पता अगला प्रयोग जो है वो आपके लिए कारगर साबित हो जाए। और इस वीडियो में इतना ही, आगे आपको इसी प्रकार से वीडियो मिलती रहेगी। लेकिन मैं आपसे हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अगर किसी प्रकार की समस्या है तो मुझे कमेंट सेक्शन में और व्हाट्सएप ग्रुप पर बताइए, जिसके ज़्यादा, जिस टॉपिक पे ज़्यादा कमेंट्स होंगे उसके ऊपर हम एक अगली वीडियो बनाएंगे। और मैं चाहता हूं कि आप जल्द से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं फिर आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो बना के ला सकूँ। ओम नमः शिवाय।